तो इस नदी को पार करने के लिए एक ट्रिबलिंग पुल बना दिया गया, ये देखने के लिए कि इस पुल को पार कर कौन सी गाड़ी आगे जा सकती है। सबसे पहले इस खतरनाक पुल को पार करने के लिए एक स्कूल बस को भेजा जाता है और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इस स्कूल बस का कचुम्बर बन जाता है। फिर दूसरी बार एक आर्मी ट्रक को भेजा जाता है और ये आर्मी ट्रक आराम से इस पुल को पार कर जाता है। दोस्तों क्या आप लोग अपनी कार से इस पुल को पार कर सकते हैं? comment में जरूर बताएं।